बिग बॉस के घर में दिवाली के सलिबरेशन्स खतम हुए। कच्रीना कैफ ने अपनी फिल्म टाइगर 3 भी प्रमोट कर ली। और इस वीकेंड के बार के बाद सलमान खान ने एश्वरय शर्मा और विक्की जैन की क्लास भी लगा ली। अब दिवाली थी तो इविक्षन भी नहीं हुआ। चलो कोई नहीं। वैसे ये जो कुछ भी हुआ आपके सामने हुआ। लेकिन जो कुछ अब होनी जा रहा है वो हमें नहीं लगता आप जानते हैं। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि अब बिग बॉस 17 के घर में होने क्या जा रहा है। दिल, दिमाग और दम में रहने वालों की होगी अदला बदली। और अंकिता लोखंडे और विक्की जैन अब अलग-अलग कमरों में नजर आएंगे। वैसे इस वीकेंड के बार के बाद विक्की और अंकिता के बीच बहुत बहस होना तो लाजमी है। विक्की is feeling like a loser क्योंकि उन्हें लगता है कि उनकी पहचान सिर्फ अंकिता लोखंडे के पती के रूप में ही है। अंकिता एक बहुत बड़ी celebrity हैं और वो उनके husband है। विक्की ने कई बार ये कहा है कि उन्होंने अंकिता को बहुत कुछ दिया है। लेकिन बदले में उन्हें कुछ भी नहीं मिला। अंकिता सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचती हैं और वो एक बहुत self-centered इंसान है। दूसरी तरफ अंकिता को लगता है कि विक्की उन्हें यूज कर रहे हैं और उन्हें अंकिता की कोई भी परवा नहीं है। इन दोनों के रिष्टों में इतने करवाहट अब सहन नहीं हो पा रहे हैं। थिंग्स आ नाओ गेटिंग टू डर्टी एंड परस्नल। बिग बॉस का ये सीजन रियालिटी शो कम और डेली सोब जादा लग रहा है। इतना मेलोड्रामा अब हजम नहीं हो रहा है। वैसे इस सीजन के बारे में आपकी क्या राय है। अब तक के सफर में आपका फेवरेट हाउजमेट कौन है। आप हमें उस हाउजमेट का नाप हमारे कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिख के भेजे। And for all the latest happenings in the entertainment world, do like, share and subscribe to our channel. Because we at Bombay Blues celebrate entertainment!